हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है ITI FIGHTER YouTube channel में। आज हमारी क्लास नंबर 21 है। इसके पहले हम लोग 20 क्लास कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो आज की हम लोग की क्लास जो है वो मेटल चैप्टर की, इसमें हम लोग बेसिक से चीज़ें हाई लेवल तक पढ़ेंगे। तो अगर आप अंत तक क्लास को देखते हैं तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और अगर आपने पहली बार इस चैनल में विजिट किया है, अगर आपको क्लास देखने के बाद पसंद आए तो क्लास को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल में नए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसको हम यहाँ पे जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे, है ना। तो हम लोग आज की क्लास में पढ़ेंगे भौत धातुओं के भौतिक तथा यांत्रिक गुण। बहुत ही पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा फिजिकल प्रॉपर्टी है, कौन सी मैकेनिकल प्रॉपर्टी है। तो बहुत ही आसान सी एक हम ट्रिक भी बताएंगे जिससे कि आपको याद रख सकोगे, है ना। जैसे कि एग्जाम में बहुत ही पूछा जाता है कि गलनीयता, ठीक है, गलनीयता बताइएगा, गलनीयता फिजिकल प्रॉपर्टी है या मैकेनिकल प्रॉपर्टी, ठीक है, तो आपको ये बताना है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो धातुओं के गुण गुण क्या होते हैं? धातुओं के विभिन्न गुण होते हैं। अनुप्रयोगों के प्रकार पर आधार पर विभिन्न धातुओं का चयन किया जाता है, ठीक है। तो विभिन्न प्रकार से धातुओं का चयन किया जाता है। किस किस प्रकार से हम धातुओं का चयन कर सकते हैं, ठीक है, भौतिक गुण के आधार पर हम धातुओं का चयन करते हैं। और भौतिक गुण में हमारा क्या क्या आता है, देखिए रंग आता है। किसी धातु का रंग होता है तो हम रंग को चेंज नहीं कर सकते हैं। तो इसी प्रकार से भार होता है। अगर किसी का कोई मेटल का अगर जो भी भार है, ठीक है, कोई भी मेटल जिसका जो भार है वही भार होता है, उसको हम भार को चेंज नहीं कर सकते। तो ट्रिक ये बन गई कि फिजिकल प्रॉपर्टी के अंदर जो भी आता है हम उसको बदल नहीं सकते हैं। जैसे किसी मेटल का रंग है तो हम उसको बदल नहीं सकते हैं। उसी प्रकार से अगर किसी मेटल का भार है तो उसको हम बदल नहीं सकते हैं। और जिस चीज़ को हम बदल सकते हैं वो हमारा क्या कहलाता है, वो हमारा मैकेनिकल प्रॉपर्टी कहलाता है, ठीक है। उसको हम क्या कहते हैं हिंदी में, उसको हम यांत्रिक गुण कहते हैं। जैसे मेलेबिलिटी, मेलेबिलिटी होती है ना, जिससे कि हम चादरों को बनाते हैं, वैसे ही हमारा टफनेस है, ये क्या है, यांत्रिक गुण है, मैकेनिकल प्रॉपर्टी, क्योंकि हम टफनेस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, मेलेबिलिटी को भी हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर धातुओं के भौतिक गुणों में रंग के बारे में हम लोग जान रहे हैं। विभिन्न धातुओं के विभिन्न रंग होते हैं। उदाहरण के लिए तांबे का रंग ऐसा होता है, एक अलग लाल रंग का होता है। तो कॉपर का रंग अगर पूछा जाए तो कॉपर का एक कैसा रंग होता है, लाल रंग होता है। माइल्ड स्टील कैसा, किस टाइप का रंग होता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो माइल्ड स्टील नीले या काले रंग का होता है। तो माइल्ड स्टील मोस्टली हमारा का, काले रंग का होता है, ठीक है, किस मोस्टली काले रंग का मोस्टली होता है। नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट है हमारा भार किस कलर का होता है, कर, कलर नहीं सॉरी भार। किसी भी मेटल का जो भार होता है वो चेंज नहीं होता है, इसलिए हमारा फिजिकल प्रॉपर्टी के अंतर्गत आता है। धातुओं के विभिन्न भार होते हैं। एल्यूमिनियम जैसी धातु कई अन्य की अपेक्षा हल्की विशिष्ट घनत्व 2.8, ये विशिष्ट घनत्व भी पूछा जाता है कि एल्यूमिनियम का विशिष्ट घनत्व कितना होता है, तथा शीशे जैसे धातु भारी विशिष्ट घनत्व 9। तो अगर लेड का लेड का विशिष्ट घनत्व तो पूछा जाएगा तो आप कितना बताओगे? लेड क्योंकि एक हमारी क्या है, भारी धातु है, और जो एल्यूमिनियम है ये हमारी क्या है, हल्की धातु है, और एल्यूमिनियम का विशिष्ट घनत्व कितना होता है, 2.8, तो ये बहुत पूछा जाता है। और लेड का हमारा विशिष्ट घनत्व कितना होता है, 9 होता है। तो सबसे भारी धातु कौन सी हमारी लेड, और सबसे हल्की धातु हमारी एल्यूमिनियम। नेक्स्ट है हमारा संरचना, स्ट्रक्चर के बारे में एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे कि मान लीजिए कास्ट आयरन का स्ट्रक्चर पूछा जाता है एग्जाम में कि कास्ट आयरन का स्ट्रक्चर क्या होता है, तो पता है ना कास्ट आयरन का स्ट्रक्चर क्रिस्टलाइन होता है। इसी प्रकार से राट आयरन का स्ट्रक्चर पूछा जाता है, इसी प्रकार से स्टील का स्ट्रक्चर पूछा जाता है। आपको पता है राट आयरन का स्ट्रक्चर रेशेदार होता है, ठीक है, और स्टील का हमारा क्या होता है कमेंट करके आप लोग बताइएगा, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग पढ़ते हैं। संरच साधारणतः धातुएं आंतरिक सूक्ष्म संरचना के आधार पर अलग की जा सकती हैं। पिटवा लोहा तथा एल्यूमिनियम जैसी धातुओं को एक रेशे वाली संरचना, मतलब एक रेशे वाली संरचना क्या है, जो हमारी राट आयरन होती है उसकी जो संरचना होती है वो रेशे वाली होती है, ठीक है, रेशे वाली होती, धागे वाली होती, धागे जैसे उसमें आपको स्ट्रक्चर दिखेंगे, ठीक है। ये स्ट्रक्चर क्या होता है, जो ये अंदर पार्टिकल हैं ये किस टाइप से दिख रहे हैं, यही हमारे यही हमारे क्या कहलाते हैं, स्ट्रक्चर कहलाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है यहाँ पर हमारा ढलवे लोहे तथा ब्रॉन्ज जैसे पदार्थों में दानेदार संरचना होती है। तो कास्ट आयरन की हमारी संरचना कैसी होती है, दानेदार संरचना, जिसे हम क्रिस्टलाइन बोलते हैं, ठीक है, जिसे हम क्या बोलते हैं, कास्ट आयरन। अब यहाँ एग्जाम में वो फिगर दे देगा, ये आपसे पूछेगा कि बताइए किस, आ, किस मटेरियल को यहाँ पर दिखाया जा रहा है, ये कौन सा संरचना है, कौन सी स्ट्रक्चर है। तो कौन सा स्ट्रक्चर है, ये हमारा रेशेदार वाला स्ट्रक्चर है जो कि हमारा राट आयरन में पाया जाता है। और ये आपका कौन सा स्ट्रक्चर है, ये हमारा कास्ट आयरन में पाया जाने वाला स्ट्रक्चर क्रिस्टलाइन है, ठीक है। तो ये कास्ट आयरन को यहाँ पे दिखाया जा रहा है और ये राट आयरन का दिखाया जा रहा है, क्योंकि राट आयरन में जो हमारे स्ट्रक्चर होते हैं वो लाइनिंग होते हैं, रेशेदार होते हैं, जो कि हमारे कास्ट आयरन में होते हैं वो अंदर पार्टिकल के रूप में होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सेम लग रहे होंगे दोनों, लेकिन ये यहाँ पे क्या है, ये हमारे पार्टिकल के रूप में होते हैं, दानेदार होते हैं, ठीक है। याद रहेगा ना। चलिए स्ट्रक्चर आपको याद रखना है कि किसका कैसा होता है, विशिष्ट घनत्व तो याद रखना है कि लेड का घनत्व तो पूछेगा तो अब लेड का विशिष्ट घनत्व तो आप नौ बताओगे और एल्यूमिनियम का विशिष्ट घनत्व बताओगे तो टू पॉइंट एट, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट है कंडक्टिविटी, ये बहुत पूछा जाता है कि बताइए कंडक्टिविटी हमारी फिजिकल प्रॉपर्टी के अंतर्गत आती है मैकेनिकल प्रॉपर्टी। देखिए कोई भी अगर किसी भी चालकता का गुण किसी भी मेटल में है तो उसका हम चालकता का गुण को उसको कुचालक नहीं बना सकते हैं, ठीक है। तो किसी भी मेटल में अगर सुचालकता का गुण है तो उस, उस वो हमारी फिजिकल प्रॉपर्टी कहलाती है, ठीक है। तापीय सुचालकता एवं विद्युत सुचालकता तापीय सुचालकता एवं विद्युत सुचालकता क्रमशः ताप तथा विद्युत को ले जाने की योग्यताएं होती हैं। तो कौन कौन सी हमारी सुचालकता होती है? कॉपर, ठीक है, विद्युत, ये क्या हो जाती है, इस, इसमें क्या होती है कि हम जिसमें भी करंट का फ्लो हो सके वो हमारी मेटल में क्या होता है, उसमें सुचालकता का गुण होता है, ठीक है। आपने सुना होगा एक सुचालक होता है, एक कुचालक होता है, ठीक है, एक सुचालक होता है, एक कुचालक होता है। जिसमें भी, जिस मेटल में मुक्त इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह होता है उसमें हमारी बिजली का प्रवाह होता है, वो हमारा क्या, वो हमारा सुचालक कहलाता है। जिस मेटल में हमारे मुक्त इलेक्ट्रॉन का प्रवाह नहीं होता है या करंट का प्रवाह नहीं होता है वो हमारे कुचालक कहलाते हैं, ठीक है। तो ये हमारे सुचालक और कुचालक होते हैं। तो तापीय सुचालकता एवं विद्युत सुचालकता क्रमशः ताप तथा विद्युत को ले जाने की योग्यताएं होती हैं। धातु के अनुसार सुचालकता अलग अलग होती है। तांबा तथा एल्यूमिनियम ताप तथा विद्युत दोनों के सुचालक हैं। तो ये बहुत पूछा जाता है कि विद्युत के सुचालक कौन से हैं, तो विद्युत के सुचालक हमारे कॉपर हैं। जैसे कि कॉपर और एल्यूमिनियम के आप लोग घरों में वायर यूज करते हैं क्योंकि उसमें करंट का प्रवाह होता है, तो ये क्या होते हैं, सुचालक होते हैं। सोल्डर, इस्त्री तथा विद्युत चालकों के तांबों का उपयोग किया जाता है। ये क्या लास्ट पॉइंट क्या है कि सोल्डर, इस्त्री तथा विद्युत चालकों के लिए, मतलब कि विद्युत चालकों में हम कौन सा यूज करते हैं, तो कॉपर का यूज करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे चुंबकीय गण, चुंबकीय गुण के बारे में पूछा जा रहा है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी। तो ये भी पूछा जा सकता है कि बताइए मैग्नेटिक प्रॉपर्टी हमारी किसके अंतर्गत आती है, फिजिकल प्रॉपर्टी या मैग्ने या मैलिबिलिटी या मैकेनिकल प्रॉपर्टी। तो क्या बताओगे आप वहाँ पे, वहाँ पे आप फिजिकल प्रॉपर्टी बताओ, क्योंकि किसी भी मेटल में अगर हमारा कोई भी धातु है, एक एक लौह धातु है तो होती है, ठीक है, एक लौह धातु होती है, एक अलौह धातु होती है, दो टाइप की होती हैं। तो अगर किसी कोई हमारा लौह लौह फेरस मेटल है तो उसमें हमारा चुंबक का गुण होगा क्योंकि उसमें हमारा लोहे का गुण है, ठीक है। कोई हमारा नॉन फेरस मेटल है तो उसमें हमारा कार्बन नहीं पाया जाता, तो जहाँ भी लोहे का गुण नहीं होगा वो हमारा नॉन फेरस मेटल होगा, उसमें हमारा चुंबकीय गुण नहीं होगा, ठीक है। तो चुंबकीय गुण हमारा क्या होता है, चुंबकीय गुण हमारा फिजिकल प्रॉपर्टी है, ये आपको याद रखना है। यदि कोई धातु चुंबक की ओर आकर्षित होती है तो उसे क्या कहा जाता है, ये कहा जाता है कि उस धातु में चुंबक का चुंबक का गुण है। कोई धातु अगर चुंबक की ओर क्या है आकर्षित होती है तो उस धातु में हम क्या कहते हैं कि उसमें चुंबक का गुण है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, केवल कुछ प्रकार के स्टेनलेस स्टील के अतिरिक्त अन्य सभी लौह धातुएं चुंबक की ओर आकर्षित होती हैं। जो हमारी स्टेनलेस स्टील होती है इसमें आ, बहुत ही मतलब कि इसे हम बेजंग स्टील बोलते हैं, मतलब इस पे जंग नहीं लगता है, तो बेजंग स्टील हम बोलते हैं, स्टेनलेस स्टील, इसके बर्तन यूज किए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा जाता है कि और केमिकल फूड में भी हम लोग इसका यूज करते हैं, तो काफ़ी पूछा जाता है कि केमिकल फूड में हम किसका यूज करते हैं, तो यहाँ पे आपको याद रखना है स्टेनलेस स्टील में हमारा जंग नहीं लगता है। तो कुछ केवल कुछ इस प्रकार के हैं जो स्टेनलेस स्टील के अतिरिक्त अन्य सभी लौह धातुएं जो होती हैं वो चुंबक की ओर आकर्षित होती हैं। सभी लौह धातुएं तथा उनके एलॉय चुंबक को आकर्षित नहीं होते हैं। मतलब इन्होंने ये कहा है कि जो सभी लौह सभी अलौह धातुएं, जैसे कि हमने आपको बताया था, जो लौह धातुएं होती हैं वो चुंबक की ओर आकर्षित होती हैं, जबकि अलौह धातुएं होती हैं वो चुंबक की ओर आकर्षित नहीं होती हैं। ठीक है, तो यही इन्होंने कहा कि सभी अलौह धातुएँ तथा उनके एलॉय चुंबक से आकर्षित नहीं होते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ याद रहेगा। फिजिकल फ्यूजी फ्यूजिबिलिटी ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाने वाला है कि गलनीयता किसके अंतर्गत आता है, फ्यूजिबिलिटी किसके अंतर्गत आता है। ऑप्शन रहेगा आपका फिजिकल प्रॉपर्टी, सेकेंड ऑप्शन रहेगा mechanical property. ठीक है, हिंदी में बोले तो भौतिक गुण, सेकेंड ऑप्शन क्या रहेगा आपका यांत्रिक गुण, है ना। mechanical प्रॉपर्टी को हिंदी में बोलते हैं यांत्रिक गुण। तो गलनीयता हमारा कौन सा है, भौतिक गुण है, जिसको इंग्लिश में फिजिकल प्रॉपर्टी कहते हैं। यह किसी धातु का वह गुण है जिसके कारण गर्म करने से वो पिघलती है। किसी धातु को जब हम गर्म करते हैं तो वो धातु क्या होती है, पिघलती है। यही हमारा क्या है, फ्यूजिबिलिटी कहलाता है। अनेक पदार्थ का अलग अलग तापक्रम पर अपने रूप में परिवर्तन करते हैं। मतलब कि जो भी हमारे मेटल होते हैं वो अलग अलग टेम्परेचर पर पिघलते हैं। जैसे कि हम लोग टिन का अगर मेल्टिंग पॉइंट बात करेंगे तो टिन हमारा 232 डिग्री टेम्परेचर पर पिघलता है और टंगस्टन हमारा 3370 डिग्री टेम्परेचर पर पिघलता है। ठीक है, तो ये अलग अलग टेम्परेचर पे हमारा होता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपको याद हो गया, अनेक पदार्थों का अलग अलग तापक्रम पर अपने रूप में परिवर्तन करते हैं, अर्थात ठोस से द्रव। मतलब ये जब हमारा गलनीयता का किसी भी मेटल में गुण होता है तो जब हम उसको उस टेम्परेचर पे गर्म करेंगे तो ठोस, मान लीजिए टिन जब ठोस थी उसको हमने गर्म किया 232 डिग्री टेम्परेचर में तो हमारा द्रव्य में कन्वर्ट हो गया। तो यही हमारा फ्यूजिबिलिटी का गुण होता है। उसका काम ही यही होता है कि ठोस को क्या कर देना, पिघला कर देना, पिघला देना। ठीक है, टिन का गलनांक कम होता है, तो टिन का गलनांक क्या होता है, सबसे कम होता है, 232 डिग्री टेम्परेचर होता है। तथा टंगस्टन का उच्च तापमान पर पिघलता है। जो हमारा टंगस्टन है वो हाई टेम्परेचर पर पिघलता है, जिसका टेम्परेचर 3380 या 3370 होता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है हम लोग का, नेक्स्ट है हम लोग का यहाँ पे, नेक्स्ट है हम लोग का यहाँ पे यांत्रिक गुण। ये भी जैसा कि अभी हम लोग ने पढ़ा फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में, जिसे हिंदी में बोलते हैं भौतिक गुण। अब हम पढ़ेंगे यांत्रिक गुण के बारे में। यांत्रिक गुण क्या होते हैं, तन्यता, डक्टिलिटी, ये धातुवर्धनीता मतलब mechanical प्रॉपर्टी, कठोरता, हार्डनेस, ब्रिटलनेस, है ना। तो ये चिमड़ापन को क्या बोलते हैं, टफनेस, दृढ़ता, स्टिफनेस, है ना, मजबूती बोल सकते हैं, स्ट्रेंथ बोल सकते हैं, प्रत्यास्थता, इलास्टिसिटी। तो ये क्या होते हैं, यांत्रिक गुण होते हैं। इनको हम हमेशा बदल सकते हैं। तो इनमें से कोई भी ऑप्शन में दे सकता है और आपसे पूछेगा निम्न से कौन सा यांत्रिक गुण है। तन्यता को भी हम कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो ये तन्यता क्या होता है, आघातवर्धनीयता क्या होता है, इन सब के बारे में जानेंगे। तो नंबर वन क्या है हमारा, डक्टिलिटी, मतलब जिसको हिंदी में बोलते हैं तन्यता। कोई भी धातु जब तब तन्य कही जाती है जब बिना टूटे हुए तनाव में खींची जा सके।
कोई भी धातु उसमें हम डक्टिलिटी का गुण पाया जाता है, ऐसा हम तभी कह सकते हैं जब उस धातु को हम खींचें और क्या है वो टूटे, मतलब कि बिना टूटे हुए तनाव में खींची जा सके। समझ पा रहे हैं ना कि कोई भी धातु तब तन्य कही जा सकती, तन्य मतलब डक्टिलिटी, तब तन्य कही जाती है जब बिना टूटे हुए तनाव में खींची जा सके, है ना। बिना तनाव, बिना टूटे हुए मतलब वो तार टूटे नहीं और उसको हम तनाव में खींचा खींच सकें, बढ़ा सकें, उसकी लंबाई बढ़ा सकें, तो उसमें अगर किसी ऐसा कर सकते हैं तो उसमें डक्टिलिटी का गुण होता है। तार खींचने की संक्रिया सफलतापूर्वक करने के लिए धातु तन्यता पर निर्भर होती है। तार खींचने की संक्रिया मतलब जो हम तार खींचते हैं वो सब किस पर निर्भर करता है? तार खींचने की संक्रिया सफलतापूर्वक करने के लिए धातु तन्यता पर निर्भर करता है। ठीक, समझ पा रहे हैं ना। जो हमारी तार खींचने की संक्रिया है सफलता सफलतापूर्वक वो हमारी धातु तन्यता पर, मेटल डक्टिलिटी पर निर्भर करता है। एक तन्य धातु को मजबूत तथा सुघट्य दोनों होने चाहिए। तांबा तथा एल्यूमिनियम अन्य धातुओं के अच्छे उदाहरण हैं। डक्टिलिटी के जो अच्छे उदाहरण हैं वो हमारे कॉपर और एल्यूमिनियम, ये तन्य धातुओं के मतलब डक्टिलिटी के तन्यता के सबसे अच्छे उदाहरण हैं कि क्योंकि हम लोग इन, इनके हम लोग तार यूज करते हैं, तो इसमें अगर डक्टिलिटी का गुण नहीं होगा कॉपर और एल्यूमिनियम में तो हम इनका यूज नहीं, वायर जैसे हम लोग घरों में वायर यूज करते हैं उस टाइप से हम लोग यूज नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो जो भी हमारे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जो हमारा तन्यता का गुण है उसमें क्या होना चाहिए, तो एक तन्य धातु को मजबूत तथा सुघट्य दोनों होना चाहिए। तो एग्जाम में कैसे पूछेगा, एक तन्य धातु में क्या होना चाहिए, एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा कि एक तन्य धातु में क्या होना चाहिए, या ऐसे पूछेगा कि एक डक्टिलिटी धातु में क्या होना चाहिए, तो उसमें होना चाहिए मजबूत, मतलब कि वो धातु जो होनी चाहिए मजबूत होनी चाहिए, उसकी स्ट्रेंथ मजबूत होनी चाहिए और सुघट्य दोनों होनी चाहिए। ठीक है, तो चलिए याद रहेगा आप लोगों को। चलिए नेक्स्ट, आघात वर्धनीयता मेलेबिलिटी क्या होती है। देखिए, कभी भी किसी भी मेटल को अगर हम हैमरिंग करके या रोलिंग करके अगर हम उसको ये जो हमारी इतने साइज का था उसको बढ़ा के चादर के रूप में कन्वर्ट कर दें तो उसमें हम उसे हम कहते हैं कि उस मेटल में मेलेबिलिटी का गुण है। ठीक है, क्या कहेंगे उसे, मेलेबिलिटी का गुण उसे कहेंगे हिंदी में आघातवर्धनीयता। इसके बारे में पढ़ लेते हैं। हैमरिंग, रोलिंग आदि से बिना फटन के साइज तथा आकार में परिवर्तन के लिए धातु के सभी दिशाओं में स्थायी रूप से बढ़ने के गुण को धातु का आघातवर्धनीयता कहते हैं। समझ में आया कि हैमरिंग और रोलिंग आदि से बिना टूटे बिना फटे, मतलब जिसको हम बढ़ा रहे हैं हैमरिंग रोलिंग के माध्यम से, वो बिना फटे हुए, है ना, बिना क्रैक हुए साइज तथा आकार में परिवर्तन, मतलब उसमें साइज में परिवर्तन आ जाए, उसकी लंबाई बढ़ जाए, उसका आकार परिवर्तन हो जाए, और परिवर्तन होने के बाद जो धातु है, जो सभी इतनी इतनी सी जो थी, वो जो हमने हैमरिंग और रोलिंग करी तो वो हमारी इतने साइज की हो गई, तो सभी दिशाओं में स्थायी रूप से बढ़ने के गुण को ही क्या कहते हैं, धातु का आघात वर्धनीयता कहते हैं। ठीक है, तो ये जो हमने धातु है इसको क्या किया, हमने सभी दिशाओं में स्थायी रूप से हमने बढ़ा दिया, मतलब कि जब हम उसको बढ़ा देते हैं तो वो बिल्कुल परमानेंट हो जाता है, वो वापस ना आए। जैसे कि स्प्रिंगनेस, अगर इसी में इलास्टिसिटी का गुण होता तो क्या होता कि अगर हमने इसको बढ़ा दिया है तो जैसे ही हम फोर्स हटाते तो वह पुरानी अवस्था में आ जाता। मान लीजिए इसको हम इस टाइप का मेटल है, उसको हमने इस टाइप से बढ़ा दिया खींचकर, तो वो अगर उसमें इलास्टिसिटी का गुण है तो स्वयं फिर से वह इसी अवस्था में आ जाएगा। ठीक है, अगर उस अवस्था में नहीं आता है और चादर के रूप में कन्वर्ट कर रहे हैं स्थायी रूप से, तो वो हमारा मेलेबिलिटी कहलाता है। समझ में आ गया होगा कि आधार आघात वर्धनीयता क्या होता है। तो एग्जाम में पूछा जाता है कि हम प्लेट या चादर किस गुण से बनाते हैं, किस भौतिक गुण से बनाते हैं। ठीक है, भौतिक गुण नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे कि धातु के किस गुण से हम किसी मेटल को चादर के रूप में कन्वर्ट करते हैं, तो आघात वर्धनीयता गुण के कारण हम किसी धातु को चादर के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं, नेक्स्ट पॉइंट क्या है यहाँ पे। नेक्स्ट है हम, हम लोग का हार्डनेस क्या होता है। हार्डनेस बहुत ही is the very very important. कोई भी हमारा कटिंग टूल है उसमें मेन इंपॉर्टेंट किसका रहता है, हार्डनेस का रहता है। अगर हमारा कटिंग टूल हार्ड नहीं होगा तो कटिंग क्रिया नहीं कर पाएगा, तो ये बहुत ही ज़रूरी है। धातु के खरोंच, टूट फूट, अपघर्षण तथा वेधन के प्रतिरोधकता के गुण की कठोरता कहते हैं। ये एग्जाम में क्या होता है, ऐसे ही एग्जाम में क्वेश्चन ये लाइन देता है कि धातु के खरोंच, टूट फूट, अपघर्षण तथा वेधन के प्रतिरोधकता को क्या कहते हैं, तो उसे हम हार्डनेस कहते हैं। सेम यही लाइन एग्जाम में देता है कि धातु के खरोंच तथा टूट फूट अपघर्षण, इसका क्या मतलब होता है कि जो हमारा हार्डनेस होता है वो किस खरोंच को आ, रोकना है, रोकता है, मतलब खरोंच नहीं लगता है। ऐसे समझिए कोई सॉफ्ट मेटल है, उसको हम किसी चीज़ के ऊपर अगर हम रगड़ेंगे तो क्या हो जाता है, उसमें खरोंच लग जाते हैं। वही हार्ड मेटल होगा तो उसमें खरोंच नहीं लगेगा, बहुत ही कम लगेगा। टूट फूट अपघर्षण, मतलब अगर सॉफ्ट मेटल है तो उसमें क्या होगा, वो टूट फूट सकता है, लेकिन हार्ड मेटल होगा उसमें हार्डनेस का गुण होगा तो टूटे फूटेगा नहीं। ठीक है, तो तथा वेधन के प्रतिरोधकता, वेधन के प्रतिरोधकता का मतलब कि प्रतिरोधकता किसी चीज़ को रोकना। ठीक है, तो वह खरोच को रोकता है और टूटने फूटने से रोकता है, और उस जो रोकता है उसी को हम हार्डनेस कहते हैं। ठीक है, वो हार्डनेस के गुण के कारण ही ऐसा होता है। ब्रिटलनेस क्या होता है कि जब सिंपल सी भाषा में समझिए कि कोई हमारा कट, अ, मेटल है या, अ, ठीक है मेटल है, अगर उसमें या कटिंग टूल है, अगर उसमें हार्डनेस की कमी है तो हम क्या करेंगे, उसमें कार्बन की प्रतिशत मात्रा मिलाएंगे। हाँ, जैसे कि हम लोग हीट में पढ़ते हैं कार्बोराइजिंग विधि है ना, उसमें पैक कार्बोराइजिंग पढ़ते हैं, ठीक है, गैस कार्बोराइजिंग पढ़ते हैं, तो उसमें हम लोग क्या करते हैं, मेटल में कार्बन की प्रतिशत मात्रा बढ़ाते हैं। तो जब कार्बन की प्रतिशत मात्रा किसी मेटल में बढ़ाते हैं तो साथ ही साथ हार्डनेस तो बढ़ती है, क्योंकि आपको पता है जब कार्बन मिलाएंगे तो हार्डनेस बढ़ेगी, लेकिन हार्डनेस बढ़ने के साथ साथ उसमें ब्रिटलनेस का गुण भी बढ़ता है, और जब ब्रिटलनेस का गुण बढ़ता है तो फिर उसमें क्या हो जाता है, टफनेस का गुण कम हो जाता है। ठीक है, तो यही एग्जाम में पूछा जाता है। एक और नया वर्ड यहाँ पे जुड़ जाता है कि टेम्परिंग का कार्य क्या होता है। तो टेम्परिंग का काम यही होता है कि वो ब्रिटलनेस को कम करे, भंगुरता को कम करे और टफनेस को बढ़ाए। अगर हम टेम्परिंग का प्रयोग नहीं करेंगे और किसी मेटल में ब्रिटलनेस का गुण अधिक है तो जब हम कटिंग क्रिया करेंगे या कुछ भी कर रहे होंगे तो वो हमारा टूटने का डर रहेगा, क्योंकि जब भी किसी भी मेटल में अगर ब्रिटलनेस का गुण है तो वो हमारा टूटने का अधिक डर रहता है। ठीक है, ब्रिटलनेस क्या होता है इसको हम निमी की लैंग्वेज में समझते हैं। भंगुरता किसी धातु की वह गुण है जो टूटने से पूर्व कोई स्थायी विरूपण नहीं होने देता है। मतलब वो जो ब्रिटलनेस होता है धातु का वह गुण है जो टूटने से पहले कोई स्थायी विरूपण नहीं होने देता है। ढलवा लोहा भंगुर धातु का एक उदाहरण है। जो हमारा कास्ट आयरन होता है सबसे अधिक इसमें हमारा ब्रिटलनेस का गुण होता है। उसका रीजन ये है कि हमारा कास्ट आयरन में दो से चार परसेंट, मतलब इसमें कार्बन की प्रतिशत मात्रा अधिक होती है, और जब किसी भी किसी भी मेटल में अगर कार्बन की प्रतिशत मात्रा अधिक है तो उसमें हमारा ब्रिटलनेस का गुण भी ब्रिटलनेस का गुण भी उसमें हमारा अधिक होगा। यह झटके तथा आघात द्वारा मुड़ने की अपेक्षा टूट सकता है। किसी भी मेटल में अगर ब्रिटलनेस का गुण है तो उसमें झट झटका अगर लगेगा तो वह टूट जाएगा। झटका या आघात मतलब चोट, और मुड़ने पर वो क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। इसी प्रकार से पूछा जाता है कि ड्रिल में हमारा ऐसा क्या होता है वो जो टूटने से बचाए रखता है, तो उसमें हमारा क्या होता है, वो टफनेस का ऐसा गुण होता है। वो टफनेस की वजह से ड्रिल जब हम कटिंग क्रिया कर रहे होते हैं तो वो हमारे टूटने से उसको बचाता है, और जब झटका लगता है तो झटका भी सहन करता है। अगर उसमें टफनेस का उसमें हम गुण ना हो तो फिर हमारा ड्रिल टूट जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पर हम बात करेंगे टफनेस क्या होता है। टफनेस के बारे में बात करेंगे तो चिमड़ापन धातु का वह गुण है जिसके द्वारा वह आघात या झटके को सहन कर पाता है। जैसे कि हमने बताया कि ड्रिल क्या है, जैसे जब कटिंग क्रिया कर रहे होते हैं तो झटके को सहन करता है और चोट को सहन करता है। ठीक है, तो ड्रिल में इसीलिए टफनेस का गुण होना आवश्यक है। तो चिमड़ापन धातु का वह गुण है जिसके द्वारा आघात या झटके का सहन कर पाता है। चिमड़ापन का गुण भंगुरता से विपरीत होता है। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि टफनेस का विपरीत गुण क्या कहलाता है, टफनेस का विपरीत गुण क्या होता है, तो टफनेस गुण जो होता है वो भंगुर भंगुरता से विपरीत होता है। तो आप ये कह लीजिए टफनेस का विपरीत क्या होता है, टफनेस का विपरीत क्या होता है, तो आप क्या बताओगे, टफनेस का विपरीत होता है भंगुरता। टफनेस का विपरीत क्या होता है, भंगुरता।
अगर पूछ लिया जाए भंगुरता का विपरीत क्या होता है, तो भंगुरता का विपरीत क्या होता है, टफनेस होता है। तो कि, किसी भी क्वेश्चन को घुमा के पूछ लेता है तो आप बता लोगे। पिटवा लोहा चिमड़ा धातु का एक उदाहरण है। जो हमारा राट आयरन होता है, राट आयरन वो चीमड़ धातु का एक उदाहरण है, ठीक है। ये कह, कहना चाह रहा है कि जो टफनेस का उदाहरण क्या है, तो टफनेस का बेस्ट उदाहरण हमारा रॉट आयरन होता है, क्योंकि रॉट आयरन में कार्बन की प्रतिशत मात्रा बहुत कम होती है, इस वजह से इसमें टफनेस का गुण अच्छा होता है। पानी बहुत तेज़ बरसने लगा है, तो आज की क्लास में यहीं पर समाप्त करते हैं। कल की क्लास में मिलेंगे, क्योंकि आपको बैकग्राउंड में नॉइस आ रही होगी तो आपको पढ़ने में मन नहीं लगेगा। क्लास हमारी लगभग बाईस मिनट की हो चुकी है, तो आशा करते हैं आपने कंप्लीट वीडियो भी देखा होगा। तो हम कोशिश करेंगे आप इस वीडियो को 400 प्लस व्यू लाएंगे। 400 प्लस व्यू तब आएंगे जब आप इस वीडियो को शेयर करेंगे। तो वीडियो को शेयर कीजिएगा, शेयर करने के बाद जिसमें व्यू आ जाएंगे 400 प्लस व्यू, तो हम नेक्स्ट क्लास लाएंगे, क्योंकि हमें मोटिवेशनल जो मिलता है वो यहीं से मिलता है जब आप लोग वीडियो को कंप्लीट देखते हो, ठीक है। तो आप लोगों का वेट करेंगे, 400 प्लस व्यू लाइए इस वीडियो को, नेक्स्ट क्लास हम लोग लाएंगे। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, take care.